Good morning students. Today we are going to discuss top 10 questions of uh, HPPSC exams and related to uh, both current affairs and GK questions. So let's start. First question, which of the following statement is correct about index of industrial production? यहाँ पर एक इंडेक्स जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। कौन सा इंडेक्स इंडेक्स है? इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। इसको हम क्या बोलते हैं? आईआईपी बोलते हैं। देखो सबसे पहले जितने भी हमारे कोर सेक्टर्स होते हैं उनकी ग्रोथ को और उनके जो डेवलपमेंट को ये शो करता है। सिंपल सी सबसे पहली बात है कि index of industrial production is an index which is related to details out the growth of various sectors in an economy such as mining, electricity and manufacturing. जो माइनिंग, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड जो इंडेक्स होते हैं उनकी डिटेल्स को, उनको ग्रोथ को जो है ये शो करता है, ठीक है, जो कि आपके वेरियस सेक्टर्स में आते हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। अब देखिए second statement, index of industrial production compiled and published by Central Statistical Organisation. बिल्कुल सही स्टेटमेंट सही है कि जो आपका सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है वो इस इंडेक्स को जो है कंपाइल और पब्लिश करता है, ये आपको याद रखना है। रेफरेंस मंथ से सिक्स मंथ्स के बाद, सिक्स वीक्स वीक्स के बाद, ठीक है। अब देखो यहाँ पे the All India IIP is a composite indicator that made it measures the short-term changes in the volume of production of a basket of industrial products during a given period of with a base period. यहाँ पे याद रखिएगा इंडस्ट्रियल जो आपका इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है इस ये कंपोजिट इंडिकेटर लेता है और इसमें जो है हम शॉर्ट टर्म चेंजेस जो है आपका इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में जो है वो चेक करते हैं बेस पीरियड से गिवन पीरियड तक। तो ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आईआईपी जो है वो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का जो है हम जो ग्रोथ सेक्टर, जो आपके जो सेक्टर्स होते हैं, वेरियस सेक्टर्स होते हैं, उसमें ग्रोथ को चेक करने के लिए जो है हम यहाँ पे जो है बात करते हैं, ठीक है। तो याद रखो क्रूड ऑयल जो है यहाँ पे एक सोल सेक्टर है जिसने अभी जो है डेक्लाइन देखने को मिला था, उसमें 3.2% का जो है श्रिंक देखने को मिलता। और जैसे एक सीमेंट प्रोडक्शन होता है आपका माइनिंग सेक्टर में आता है ना सारा का सारा, तो इसमें जो आपको उछाल देखने को मिला था आपको काफ़ी, ठीक है। इसको आपने याद रख लेना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, how many core industries comprises 40.227% of the weight of items included in the index of industrial production, ठीक है। इसमें कितनी कोर इंडस्ट्रीज है जिन्होंने अभी याद जो है आपका ग्रोथ शो करी है 40.27% के आसपास, ठीक है, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के में के अंदर, ठीक है। आ, उनका जो है वेट था आइटम्स का वो था fourteen forty point twenty seven percent के आसपास। तो याद रखें एट कोर इंडस्ट्रीज का जो है ये वेट था आइटम्स का। अब इसमें एट कोर इंडस्ट्रीज में कौन आ रही है? कोल आ रहा है, क्रूड ऑयल आ रहा है, नेचुरल गैस आ रही है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, फर्टिलाइजर्स आ रहे हैं, स्टील आ रहा है, सीमेंट आ रहा है और इलेक्ट्रिसिटी आ रही है। यानी कि जो आपका माइनिंग सेक्टर, इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर आता है वो एट कोर इंडस्ट्रीज के अंतर्गत जो है वो आता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है कि इन्होंने जो है वो 40.27% जो है आपका वेट ऑफ द आइटम जो है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के तहत जो है वो शो किया है। ठीक है, याद रखिएगा। तो ये GK TRICK APP को डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सो नंबर से आप एनरोल कीजिएगा, देन आपको बैच सेक्शन देखने को मिलेगा, बैच सेक्शन पे क्लिक कीजिएगा, देन आपने जो प्लस आइकन पे क्लिक करना है, देन उस पर जो है कोड मांगेगा, तो GK TRICK आपने जो है कोड डालना है। देन आप मुझसे जो है शाम को लाइव सेशन में पाँच बजे जो है डेली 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 जो है जुड़ सकते हो। अभी हम यहाँ पे मॉडर्न हिस्ट्री जो आपको करवा रहे हैं, तो आप इसके लिए जो है डेली मेरे साथ जो है पाँच बजे शाम को लाइव जुड़ सकते हो। तो यहाँ पे आपको जो है नोट्स भी मिलेंगे और आपको जो है यहाँ पे आ, और वीडियो लेक्चर्स भी यहाँ पे मिलेंगे, तो आप इसको जो है ज्वाइन कर सकते हैं। और चैट सेक्शन पे मुझसे बात भी कर सकते हैं आप वहाँ पे, और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आपको लेक्चर में मेरा कैसा लगा। और SHUBHAM_GK_TRICK चैनल को भी जो आप टेलीग्राम पे जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ पे पीडीएफ और नोटिफिकेशन मैं आपको शेयर जो कर देता हूँ। आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की ओर। थर्ड क्वेश्चन है, ए स्टेटमेंट है, financial stability development council setup by government as a apex level forum in December 2014। देखो financial stability development council government ने जो सेटअप की थी, ये अपेक्स लेवल फोरम था, ये दिसंबर 2010 में जो इसको सेटअप किया गया था, ना कि 2014 में। ए स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट नहीं है। देखो बी स्टेटमेंट है आपकी, financial stability and development council chairman is a union finance minister, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बी स्टेटमेंट कि जो आपका फाइनेंशियल स्टेबिलिटी जो डेवलपमेंट काउंसिल है उसके चेयरमैन कौन है, वह आपके फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो चेयरमैन है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये स्टेटमेंट सही है, ए स्टेटमेंट गलत है। अब थर्ड स्टेटमेंट देखिए, जो securities exchange board of India है, आरबीआई है, पीएफआरडीए है, pension fund regulated development of authority of India, ठीक है, IRDA insurance regulated development of authority of India and FMC, ये आपके जो फाइनेंशियल सेक्टर रेगुलेटर्स के जो हेड रहते हैं इसमें। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और देखो जो काउंसिल है वो डिस्कस करते हैं फाइनेंशियल स्टेबिलिटी एनालिसिस को, इसमें जो है आपका स्ट्रेस जितने भी एसेट्स होते हैं उनको भी जो है चेक किया जाता है, और जो आपका इंश्योरेंस से रिलेटेड भी चेक किया जाता है और पेंशन से रिलेटेड भी चेक किया जाता है। ठीक है, फाइनेंस से रिलेटेड भी चेक किया जाता है, यहाँ पे जो है वो डिस्कस किया जाता है मैटर। तो यहाँ पे जो है बोथ जो बी सी डी स्टेटमेंट है वो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पे सही रहे, है रहेगा। ठीक है, बी सी डी स्टेटमेंट का। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, the government has set up two new entities to acquire stressed assets from banks and then sell them in the market. What is the name of these two entities? Simple सी बात है, गवर्नमेंट ने जो है दो नई एंटिटीज को जो अभी नियुक्त किया है, एक्वायर किया है स्ट्रेस्ड एसेट्स के लिए, बैंक्स के लिए, कि वो जो है अपने बैंक जो है वो स्ट्रेस्ड एसेट्स को जो है सेल कर सकते हैं मार्केट के अंदर। तो वो कौन सी एंटिटीज़ है दो, याद रखिएगा, दो न्यू एंटिटीज़ हैं। कौन सी है वो आपकी इंडिया डेप्ट resolution company limited I I D R C L, I D R C L और आपकी जो है वो N A R C L, ठीक है, इंडिया डेप्ट रिजोल्यूशन कंपनी लिमिटेड और national asset reconstruction company limited, ये दो जो है आपकी एसेट कंपनीज है जो आपके जो एक्वायर करेगी स्ट्रेस्ड एसेट्स को और उसको जो है बैंक से और उनको जो है सेल करेगी मार्केट में। ये आपको याद रखना है, ठीक है। बैड बैंक जो सेटअप रहता है वही ये रहता है, याद रखेंगे, ठीक है। बैड बैंक जो है सेटअप रहता है, जो आपके एसेट होते हैं आपके, उसको अगर जो है बेच नहीं पाते हैं बैंक तो वो बैड बैंक ही होता है एक तरह से, ठीक है। इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, which of the following four places are included in Uttarakhand Char Dham. Uttarakhand में भी चार धाम जो है वो एक योजना बनाई जा रही है, तो उसमें कौन से चार जो है रिलीजियस प्लेसेस जो है इंक्लूड किए गए हैं? याद रखिएगा, गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ और केदारनाथ, ये जिस जो ये जो चार प्लेसेस हैं उसमें जो है इंक्लूड किए गए हैं। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, what is the theme of world patient safety day? World patient safety day की जो थीम क्या है? सिंपल सी याद रखेंगे, जो आपके वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे की थीम है वो है आपकी safe maternal and newborn care, safe maternal and newborn care. B option बिल्कुल राइट आंसर है। अब देखो, act now for safe and respectful child birth, ये है आपका स्लोगन ऑफ द डे, उसमें बोला गया था, ठीक है, slogan of the day on that day. और 17 सितंबर को आपका जो है वो ये जो डे है वो वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे जो है वो मनाया जाता है, ताकि जो है हम पेशेंट की सेफ्टी के लिए और पब्लिक एंगेजमेंट के लिए, हेल्थ केयर सेफ्टी के लिए जो है वो आवाज़ उठा सकें, अवेयरनेस कर सकें लोगों को, ठीक है। ये आपको याद रखना। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर था इसका। नेक्स्ट देखिए, what which of the following airport recently declared as customers notified airport by Central Board of Indirect Taxes and Customers, CBIC द्वारा, ठीक है, जो इनडायरेक्ट जो टैक्स रिलेटेड बॉडी है उसके द्वारा अभी हाल ही में एक एयरपोर्ट को कस्टमर्स नोटिफाइड एयरपोर्ट में जो शुमार किया गया है, डिक्लेयर किया गया है। तो याद रखें कुशीनगर एयरपोर्ट है, ये आपका उत्तर प्रदेश में न्यूली फॉर्म एयरपोर्ट है, याद रखेंगे। और ये महात्मा बुद्ध से रिलेटेड जो है वो प्लेस पर बनाया गया है।
ये आपको याद रखना है। पाक्योंग एयरपोर्ट ये सिक्किम में है और ये आपका देश का सौवां एयरपोर्ट है, ये आपको याद रखना है। और अभी हैनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था 2020 का, उसमें इंडिया का रैंक जो है एटी थर्ड था और टॉप किया था आपका जापान और सिंगापुर ने, ये आपको याद रखना है, ठीक है। हबीबगंज रेलवे स्टेशन मध्य प्रदेश में है और इसका नाम जो है चेंज कर दिया गया है, रानी कमलापति नाम के, राम, रानी कमलापति के जी के नाम पे जो है रख दिया गया है। और एक पातलपानी रेलवे स्टेशन ये भी मध्य प्रदेश में है और इसका भी जो है ना, नाम चेंज कर दिया गया है, वो रखा गया है आपका तांत्या भील के नाम पे रखा गया है, ठीक है, तांत्या भील के नाम पे रखा गया है। ये आपके ट्राइबल लीडर हैं एक, ठीक है। और याद रखेंगे एक और रेलवे स्टेशन है केवड़िया रेलवे स्टेशन है और इसका भी नाम चेंज कर दिया गया है, इसका नाम क्या गया है, एकता नगर रेलवे स्टेशन जो है वो किया गया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट देखिए, which of the following recently discovered new species of hybodont shark belonging to Jurassic age. इनमें से कौन सी जो है वो अभी न्यू स्पीशीज खोजी गई है हाइबोडोंट शार्क की स्पीशीज, जिसका नाम है, जिसका नाम क्या है, क्या नाम है उसका, तो याद रखो स्ट्रोफोडस जैसलमेरियंसिस, ये खोजी गई है जैसलमेर के आसपास राजस्थान में, ठीक है। और ये आपके जुरासिक टाइम एज के टाइम की जो स्पीशीज है ये आपकी खोजी गई है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। मांडा एंड मुर्रा ये आपकी बफेलो की स्पीशीज़ है और उसमें से जो न्यूली जो डेवलप स्पीशीज़ है वो आपकी मांडा है, याद रखो। और बैजयंत पांडा ये आपका जो पांडा नहीं है, ये एक व्यक्ति का नाम है जिन जिनके नाम पे एक कमेटी बनाई गई है, बैजयंत पांडा कमेटी, ये आपको याद रखना है। नेशनल कैडेट कॉर्प्स से रिलेटेड को रिव्यू करने के लिए, ठीक है, हाई लेवल एक्सपर्ट कमेटी जो बनाई गई है जिसके अध्यक्ष कौन है, बैजयंत पांडा है, ये आपको याद रखना है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, which of the following award recently launched by the Quality Council of India for laboratories, ठीक है, four F O R laboratories in the field of testing and medical assistance. देखो अभी एक हाल ही में जो अवार्ड लॉन्च किया गया है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया वाला द्वारा लेबोरेटरीज के लिए कि कौन सी लेबोरेटरीज जो है वो टेस्टिंग अच्छे से कर रही है, कौन सी जो है मेडिकल असिस्टेंट जो है अच्छे से प्रोवाइड कर रही है, तो उनके लिए कौन सा अवार्ड जो है वो जारी किया गया है। तो याद रखो professor S K Joshi laboratory excellence award जो है यहाँ पे जारी किया गया है। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, लोसर फेस्टिवल सेलिब्रेटेड इन, जो लोसर फेस्टिवल है वो कहाँ मनाया जा रहा है, तो याद रखो हिमाचल प्रदेश में मनाया गया था, लद्दाख में भी और सिक्किम में भी। तो यहाँ पे जो है ये डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। तो all of the above right answer. तो ये थे आज आपके टॉप टेन क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। आई होप आपको समझ आया हो। एक चीज़ आपको मैं टॉपिक देता हूँ, आईपीओ, आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग्स, इसके बारे में आपको जो है ज्ञान जो है प्राप्त करना है कि ये क्या होता है, ठीक है। मैं आपको इसको जो है वो आपको अगले वीडियो में जो है वो बताऊंगा। जय हिंद।